तो जहीं दोस्तो मेरा नाम को पुश्कर और यह है Samsung Galaxy M15 5G और आज की इस वीडियो हम लोग देखेंगे इस फोन में मिलने वाले सारे motion and gesture related features को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको जाना है इस फोन के setting में यहाँ पर आपको जाना है नीचे advanced feature में यहाँ पर आपको मिलता है motion and gestures का option और यहाँ पर सबसे पहला feature है lift to wake का जिसको आप यहाँ से enable कर सकते हैं अगर आप face unlock use करते हैं आपका phone desk पर इस तरीके से रखा हुआ है जैसे हैं आप अपने phone को raise कीजिएगा आपका phone जो है इस तरीके से wake कर जाएगा and आपके face के तरू जो है आप इसको unlock कर सकते हैं तो अगर आप face unlock use करते हैं तो यह raise to wake का जो feature है यह आपके लिए useful हो सकता है next यही पर आपको double tap to turn on and double tap to turn off screen का option मिलता है तो अगर आप home screen पर double tap करते हैं तो इस तरीके से screen को off कर सकते हैं हुआ है आपके absence में कोई भी phone पे call आता है या वो miss call हो जाता है या कोई भी message आता है तो जब भी आप वापस आके अपने phone को pick up करते हैं तो आपका phone एक बार vibrate करेगा जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपके absence में कोई miss call या कोई message notification आपके phone में है जो आपको इबर check करना चाहिए next यहां पर आपको option मिलता है mute with gestures का अगर यह option enable रहता है आपके phone पर कोई इंकमिंग call आता है या इस तरीके से call ringtone play होता है आपको अपने phone को instantly mute करना है या silent करना है तो आप इसको just desk पर इस तरीके से instantly अगर अपने phone को mute करना हो incoming call के tone को silent करना हो तो वो आप कर सकते है फिर आपको मिल जाता है इसमें palm swipe to capture का feature अब यह जो palm swipe to screenshot capture का feature रहना है यह samsung m15 5G के previous generation phone में मतलब samsung m14 5G में यह feature नहीं था जबकि यहां पर यह feature देखने के लिए मिलता है तो अगर यह feature enable रहता है तो आप अपने हाथ में palm area का use करके इस तरीके से swipe करके instantly screenshot capture कर सकते हैं अपने samsung m15 5G में अब next यही से अगर हम back जाते हैं तो advanced feature में ही आपको multi window का option मिलता है यहां से अगर आप swipe for split screen and swipe for pop-up view वाला option enable करके रखते हैं तो इस तरीके से corner से instantly drag करके आप किसी भी app को pop-up view में convert कर सकते हैं या फिर two finger से इस तरीके से swipe करके आप दो apps को split screen में use कर सकते हैं तो यह दो काफी important multitasking related gesture का feature भी आपको इसमें मिल जाता है जिसका use करके आप किसी भी app को pop-up view या split screen में convert कर सकते हैं next advanced feature में ही आपको 100 mode का भी option मिलता है इसको आप यहां से enable कर सकते हैं इसको आप gesture के through भी use कर सकते हैं उसके लिए आपको bottom edge के center में इस तरीके से swipe down करना है और आप अपने phone को one-ended mode में use कर पाएंगे next samsung m15 5G में आप navigation gesture भी use कर सकते हैं उसके लिए आपको setting में display setting में आना है display setting में आपको जाना है navigation bar में यहां पर आपको swipe gesture का option मिल जाता है जिससे आप button navigation system के जगा जो है ना swipe gesture यूज कर सकते हैं या navigation gesture यूज कर सकते हैं जिसमें आप swipe up करके इस तरीके से home screen पर आ सकते हैं, swipe up and hold करके आप recent apps access कर सकते हैं, left से या right से इस तरीके से swipe करके जो है आप back button use कर सकते हैं and corner से diagonally इस तरीके से swipe करके आप google assistant को pop कर सकते हैं, अब इस phone में जो last gesture related feature है उसके लिए आ जाते हैं लोग यहाँ पर dialer में, dialer में अगर हम यहाँ पर जो हैन इस तरीके से swipe left करते हैं, तो directly हम उस number को message कर सकते हैं and इस तरीके से swipe write करते हैं, तो directly हम call connect कर सकते हैं, जैसे ये number है इस पर हम directly here picture swipe right किये and directly हम call correct कर पाएंगे, similarly अगर आप अपने phone के contact list में है तो यहाँ पर भी जो हैना खिसी भी number पर पर swipe left करेंगे तो इस तरीके से आप directly उसको message कर सकते हैं या swipe right करके directly आप call connect कर सकते हैं अब अगर आपके Samsung M15 5G में या Samsung के phone में ये feature work नहीं कर रहा है तो dialer में आजेएगा, dialer में 3 dots पे tap कीजेगा, setting में आईएगा and यहाँ पर swipe up करके other call setting में आजेएगा यहाँ पर आपको option मिलता है, swipe to call और text का, इसको enable कर लीजेगा so friends, यही था Samsung Galaxy M15 5G का कुछ motion and gesture related feature अगर आपको ये video अच्छा लगा हो, तो video को like जरू कीजेगा इस phone के regarding को ये भी doubt हो, query हो, आप comment section में पूछ सकते हैं बागे अपने friends और family में share कीजेगा मिलते नेक्स वीडियो में, तब तक technology का स्थमाल लिमिट में कीजे, देखने के लिए आपका धन्यवाद